अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back my YouTube channel. मैं गुलाम रसूल आज फिर आया हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा अरबिक स्टाइल में ब्रेड पुडिंग डेजर्ट हम लोग किस तरीके से बनाते हैं, इसमें हम लोग क्या-क्या इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूं। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। ब्रेड पुडिंग डेजर्ट बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग कस्टर्ड बना लेंगे। तो उसके लिए हमने एक बॉल लिया है, उसमें ऐड कर लेना है हाफ कप मिल्क, जिसका वेट रहेगा 125 एम एल। अब इसमें हम लोग ऐड कर लेते हैं 2 tablespoon custard powder. Custard powder add करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके इसे हम साइड करके रख देते हैं कस्टर्ड बनाने के लिए। अब कस्टर्ड बनाने के लिए हम लोग एक पैन ले लेते हैं, उसमें ऐड कर लेते हैं 2 कप मिल्क, जिसका वेट रहेगा 500 एम एल। मिल्क ऐड कर लेने के बाद इसे हम पहले थोड़ा सा गर्म कर लेते हैं। गर्म कर लेने के बाद हम इसमें ऐड कर लेते हैं one by four cup sugar, इसका वेट रहेगा 60 ग्राम, 60 ग्राम। आप चाहें तो यहाँ पर condense milk या हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं स्वीट करने के लिए अपने कस्टर्ड को। शुगर ऐड कर लेने के बाद अब इसे अच्छे से हम उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगा हम फ्लेम को स्लो कर देंगे। देखिए हमारा उबाल आ चुका है, तो फ्लेम को स्लो कर देने के बाद उसके बाद जो घोला हुआ हमारा कस्टर्ड था उस कस्टर्ड को यहाँ पर अच्छे से ऐड कर लेना है। तो कस्टर्ड जो हमारा घोला हुआ था उसे अच्छे से फिर से मिला लेते हैं, ताकि जो नीचे बैठ जाता है घुलने के बाद तो ये नीचे बैठा ना रहे, अच्छे से ये मिक्स हो जाए दूध के साथ। उसके बाद हम इसे ऐड करेंगे अपने बॉयल किए हुए दूध में, मिल्क में। दूध में ऐड कर लेने के बाद अब इसे हमें स्लो फ्लेम में 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है, ताकि ये हल्का सा ये थिक हो सके। हमें ज़्यादा थिक नहीं करना है कस्टर्ड को, क्योंकि हम लोग यहाँ पर ब्रेड पुडिंग बना रहे हैं अरबिक स्टाइल में, वो भी। तो हल्का से इसे थिक कर लेते हैं। 5 से 10 मिनट इसे पकाने के बाद ये हल्का थिक हो जाएगा। तो इस तरीके से जब हल्का ये थिक हो जाए उसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे। तो हमने यहाँ पर देखिए फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसे ठंडा होने के लिए हमें छोड़ देना है कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है हम लोग यहाँ पर एक क्रीम बना लेते हैं। उसके लिए हमने एक बॉल लिया है, उसमें ऐड कर लेना है 100 ग्राम fresh cream. आप चाहें तो यहाँ पर ही whipping cream का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको थिक क्रीम चाहिए तो आप whipping cream का इस्तेमाल करें। साथ में यहाँ पर हमने ऐड कर लिया स्वीट करने के लिए 100 ग्राम condense milk. आप चाहें तो हनी या फिर शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको थिक क्रीम बनाना है तो आप whipping cream का इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर ही हमें यहाँ पर ही थिक क्रीम नहीं बनाना है, इसीलिए हमने यहाँ पर fresh cream का इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम साइड करके रख देते हैं। अब ये जब इस्तेमाल करेंगे तो आपको दिखा देते हैं।
अब यहाँ पर हम लोग एक ट्रे ले लेते हैं, जिस ट्रे में हमें ब्रेड पुडिंग बनाना है वो ट्रे हम ले लेंगे। उसमें हम ऐड करना है ब्रेड। तो हमने यहाँ पर लिया है slice bread, उसके साइड हमने कट कर लिए हैं। सॉफ्ट वाला हिस्सा आपको ऐड कर लेना है ट्रे के अंदर अच्छे से अरेंज करके। इस तरीके से अच्छे से आप अरेंज कीजिए, कहीं भी खाली जगह ना हो। ब्रेड को अच्छे से अरेंज कर लेने के बाद जो हमने कस्टर्ड बना के रखा है उस कस्टर्ड को यहाँ पर ऐड कर लेना है, ताकि जो ब्रेड है वो अच्छे से इसमें भींग सके, ताकि जो ब्रेड है वो अच्छा से सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद जो क्रीम हमने बनाया था वो ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा इसमें स्वीट भी अच्छा हो जाएगा क्रीम ऐड करने के बाद, और ये खाने में मज़ेदार हो जाता है। साथ में यहाँ पर ऐड कर लेते हैं कुछ नट्स। तो आप अपने चॉइस के हिसाब से नट्स यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक कुछ नट्स इस्तेमाल किया है। उसके बाद फिर से इसे हमें लेयर बना लेना है ब्रेड का। तो हमने फिर से slice bread इसके ऊपर से ऐड कर लेना है इस तरीके से। इस तरीके से ब्रेड ऐड कर लेने के बाद फिर से हमने जो कस्टर्ड बना के रखा था उस कस्टर्ड को अच्छे से यहाँ पर ही ऐड कर लेंगे, ताकि कोई भी ब्रेड हमारा सूखा ना रहे और अच्छा से वो भींग सके कस्टर्ड के साथ, तभी ये खाने में मज़ेदार होगा। तो इस तरीके से अच्छे से भिगो लेना है हमें कस्टर्ड के साथ। उसके बाद जो बचा हुआ हमारा क्रीम है उस क्रीम को इसके ऊपर से हम ऐड कर लेने हैं। देखिए इस तरीके से आपको ऐड अच्छे से ऐड कर लेना है। उसके बाद फिर इसमें क्रीम ऐड कर लेने के बाद अभी यहाँ पर कुछ ड्राई नट्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर ही गार्निशिंग करने के लिए। तो हमने कुछ ड्राई नट्स ऊपर से ऐड कर लिया है ताकि ये खाने में भी मज़ेदार हो और देखने में भी अच्छा लगे। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर ही dry fruits का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस्तेमाल कर लेने के बाद देखिए ये हमारा रेडी हो गया है। अब इसे हमें ठंडा कर लेना है रेफ्रिजरेटर में। कम से कम आपको 40 मिनट का टाइम लगेगा ठंडा करने में। 40 मिनट के बाद आप ये खाने के लिए रेडी हो गया है अरबी के स्टाइल में ब्रेड पुडिंग डेजर्ट। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।